नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आने के लिए धन्यवाद। आज हम Bao मूवी के बारे में बताने जा रहे हैं। चलिए दोस्तों, बिना किसी देर के शुरू करते हैं। आज इस महिला के पति को ऑफिस जाने में देर हो रहा था, इसलिए महिला जल्दी से किचन रूम में जाती है और जल्दी जल्दी कुछ मोमोज बनाने शुरू करती हैं और देखते ही देखते वो सारे मोमोज बनकर तैयार हो जाते हैं और फिर उसके पति ने पेट भर के मोमोज खाया और ऑफिस के लिए निकल गया। तभी जब महिला हमेशा की तरह मोमो खा रही थी, तभी उनकी मुंह में एक मोमो हिलने लगता है और महिला को कुछ समझ में नहीं आती है, इसीलिए महिला जल्दी जल्दी से उस मोमो को बाहर फेंक देती है। यह मोमो एक छोटे बच्चे में बदल जाता है और क्योंकि महिला के कोई बच्चे नहीं हैं, इसलिए उसे इस मोमो से प्यार हो जाता है और वह इस मोमो को अपने बच्चे के रूप में पालने का फैसला करती है। और महिला ने इस छोटे से मोमो को बेबी Bao नाम दिया, जो कि फिल्म का टाइटल है। और महिला अपने बेटे की तरह ही Bao का खाने पीने और खेलने का भी अच्छे से ख्याल रखती है और महिला Bao को धीरे धीरे बड़ा होता हुआ देखकर बहुत खुश होती है और महिला Bao की खूब देखभाल करती है और हर दिन Bao को प्यार से अपने हाथों से खाना खिलाती है। और महिला जहां भी जाती थी Bao को अपने साथ ले जाती थी और उसे कभी भी घर पर अकेला नहीं छोड़ती थी। और Bao को अपनी माँ के साथ घूमना पसंद था, जैसे कि मार्केट पर जाना, नहीं तो कोई बस पर सफर करना, क्योंकि यह दुनिया उसके लिए बहुत खास है। महिला की एकमात्र चिंता यह थी कि Bao मैदे से बना था और बहुत नरम है, इसीलिए महिला ने कभी भी Bao को अपने से अलग नहीं किया। और वह महिला Bao को इतना प्यार देती थी कि Bao उस महिला से बहुत प्यार करता था और उसे अपनी माँ मानता था। और एक दिन जब महिला Bao के साथ बाजार गई तो Bao कुछ लड़कों के साथ भाग गया और महिला Bao के बारे में चिंता करती है और आगे पीछे जाती है और Bao को पाकर खुश होती है और Bao को बहुत डांटती है और कहती है, तुम्हें ऐसा करना नहीं चाहिए था, आगे से कभी ऐसा मत करना। अगले दिन महिला Bao को योगा कराने के लिए खेल के मैदान में ले गई, लेकिन वहां कुछ छोटे बच्चे खेल रहे थे और छोटे बच्चे Bao के सिर पर फुटबॉल मार देता है, जिसके कारण Bao का सेव बदल जाता है। तब महिला बस में Bao के साथ घर जा रही थी और वह उससे कह रही थी कि किसी से दोस्ती मत करना, लेकिन Bao दूसरी तरफ मुंह करके बैठ गया क्योंकि वह कुछ दोस्त बनाना चाहती थी। और Bao हमेशा चाहता है कि वह दुनिया में चला जाए, लेकिन उसकी माँ उसे ऐसा नहीं करने देती, क्योंकि आप जानते हैं कि Bao मैदा से बना था और इसीलिए उसकी माँ को चिंता होता है कि Bao को कुछ होना जाए। लेकिन Bao अपनी माँ की बात नहीं मानता है और छुपकर दोस्त बनाता है और अपनी माँ की बात सुने बिना ही अपने दोस्तों के साथ बाहर चला जाता है। अगले दिन जब महिला Bao के लिए उसका पसंदीदा खाना बनाती है, लेकिन Bao अपने दोस्तों के साथ बिना यह देखे निकल जाता है कि उसकी माँ ने क्या खाना बनाया है। महिला Bao के साथ खाना खाने के लिए उसके घर लौटने का इंतजार करती है और ऐसे करते देर रात हो जाता है। Bao घर आने में देरी कर रहा था, इसलिए महिला गुस्सा हो जाती है और अकेले खाना खाने लगती है। कुछ देर बाद Bao घर लौटा और अपने साथ एक लड़की को लाया और लड़की ने अपने हाथ में मौजूद हीरे की अंगूठी उस महिला को दिखाती है, जिसका मतलब है कि Bao ने लड़की से शादी कर ली है। यह देखकर महिला का दिल बुरी तरीके से टूट गया क्योंकि Bao को बहुत प्यार से पाला गया था, लेकिन उसने अपनी माँ की अनुमति के बिना उससे शादी कर ली। लेकिन महिला ने कभी नहीं सोचा था कि Bao उसके साथ ऐसा करेगा। फिर महिला Bao से पूछती है कि तुम मुझसे प्यार नहीं करते हो और तुम घर छोड़कर चले गए थे और फिर घर वापस लौटकर क्यों आ गए? जिस पर Bao कहता है कि मैं घर इसलिए आया था क्योंकि मैं अपनी पत्नी को तुमसे मिलाना चाहता था। और Bao यह भी कहता है कि मैं तुम्हें छोड़कर बहुत दूर चले जा रहा हूँ और कभी वापस नहीं आऊंगा। ये कहने का बात हो उधर से चला जाने लगता है, लेकिन उसकी माँ बहुत समझाने की कोशिश करती है, लेकिन Bao अपनी माँ की बात नहीं सुनता तो महिला दौड़कर दरवाजा बंद कर लेती है और उससे कहती है, बाहर की दुनिया बहुत खराब है, मेरी बात सुनो, तुम मत जाओ, तुम्हें समझ नहीं आता कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ। लेकिन Bao अपनी माँ की बात नहीं मानता और वहां से चले जाने लगता है और महिला गुस्सा हो जाती है और बिना कुछ सोचे समझे ही Bao को खा जाती है। तब महिला को एहसास होता है कि उसने गुस्से में आकर अपने बेटे को खा लिया है और अपनी गलती का एहसास कर खूब रोती है। फिर महिला रोते हुए बेड पर सो जाती है और थोड़ी देर बाद महिला के पति ने कमरे का दरवाजा खोला और महिला की आंखों के सामने एक परछाई उभरी जो बिल्कुल Bao जैसी दिख रहा था, लेकिन यह Bao नहीं था। हमें पता चलता है कि यह इस महिला का बेटा है और वह अपने माता पिता को यहाँ अकेला छोड़कर काम के लिए विदेश चला गया था और कई साल हो गए, लेकिन वह वापस नहीं आया। दरअसल महिला सपना देख रही थी क्योंकि कई सालों तक लड़का घर नहीं आया था, इसीलिए महिला लड़के का याद में सपनों में लड़के का नाम Bao रखा था। लेकिन कुछ भी बोलो, महिला अपने बेटे से बहुत नाराज थी, इसीलिए लड़का अपनी माँ की पसंदीदा मिठाई लेकर आया था और महिला का अपने बेटे के प्रति गुस्सा भी खत्म हो जाती है और महिला अपने बेटे से प्यार करती है और यह इस फिल्म का सबसे भावुक दृश्य है। फिर वे दोनों एक साथ मिठाई खाते हैं और लड़का अपनी पत्नी को भी लेकर आया था और फिर पूरा परिवार मिलकर मोमोज खाता है और महिला उनको मोमोज बनाना सिखाती है। इस तरह इस फिल्म का हैप्पी एंड होता है। दोस्तों, अगर आपने वीडियो अंत तक देखा है तो कमेंट करके बताएं कि आपका फोन कितने प्रतिशत चार्ज है।